जैन दोस्तों बंदे मात्रम, यूक्रेन को लेकर अमेरिका और रूस के भी टकलार पर कलार है। अमेरिका को उमीद है अगर रूस ने यूक्रेन पर हमला किया तो इन हलात में भारत अमेरिका के साथ खड़ा होगा और उनकी मदद करेगा। अमेरीकी विदेश मंत्राले के प्रवक्ता, नेट प्राइस के मुताबिक, पिछले दुनों मेलबर में हुई क्वाड के विदेश मंत्रियों की बैठग में, यूक्रेन विवात पर चर्जा हुई थी, प्राइस ने भारत की तारीप की और कहा, भारत ने हमेशा कानूनों के मुताबिक चलने पर जोड दिया है साथी अमेरिका के विदेश मंत्राले के प्रवक्ता ने कहा कि क्वाड मीटिंग के दोरान हर देश ने यही कहा कि रूस यूक्रेन विवात का हल जंग नहीं बल्कि डिप्लोमाईसी से निकाला जाना चाहिए सभी को इंटरनेशनल कानूनों के हिसाब से चलना चाहिए पैसेफिक ओसियंस का मामला हो या या यूरोप का या फिर दुनिया के किसी और हिस्जे का हम जानते हैं कि भारत हमारा हर उस मामले में साथ देगा जो कानूनन सही है प्राइस ने साब कहा कि क्वार्ट मीटिंग के दोरान अमेरिका के विदेश मंत्री इंटली बलिंकन और भारत के एस जैसंकर के बीच डिफेस मामलों पर अलग से लंबी बातचीत हुई हाला कि उन्होंने इन साबालों का जवाब देने से परहेश किया कि रूस से S-400 मिसाल डिफेंस सिस्टम खरीदने पर इस्पेसल एक्ट के तहट प्रितिमियन लगाए जाएंगे या नहीं यूकरेन का इस्टन पार्ट रूस के बाॉर्डर से लगा हुआ है USSR के 1992 में डिडक्सन के बाद अधिकांस रूसी मूल के लोग यूकरेन में बस गये थे इस वज़ा से दोनों देसों के बीच आफसी तालमेल बेतर था लेकिन 2014 में रूसी राषपती ब्लादविन पुतिन के करीबी कुईटर यानोकोविच के सत्ता चली गई इसके बाद ही रूस और यूकरेन के संबंद बत्तर होते चली गई साथी सन 2014 में रूस ने यूकरेन का एक पार्ट क्रीमया पर हमला कर इसको कबजा लिया था क्रीमया पर रूस के कबजे के बाद यूकरेन ने विस्टन देसों से दोस्ती बढ़ानी शुरू की अगर वीडियो बताना आए तो चैनल को सब्स्राइब करके वीडियो को लाइक करना मत बूलिएगा धन्यवाद